अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं अपनी class की वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ जो बाजू हम कटिंग करते हैं, इसके आर्महोल जो कटिंग करते हैं कि आर्महोल हम किस तरीके से काटें। जैसे कि हमारी गुलाई सत्रह इंच है, इसका कमीज का आर्महोल कितना काटना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो वो बताऊंगा मैं चौदह, जिसकी गुलाई चौदह होती है, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, ये इतने साइज़ के बीस और एक इक्कीस और बाईस, ये मैं नौ साइज़ में आपको बताऊंगा कि इसकी किस तरीके से हम रखेंगे। जैसे कि हम ये गुलाई नाप लेते हैं यहाँ पे, ये आर्महोल में, जैसे जिसका ये बाईस इंच आ गया, इसकी हम जब बाजू काटने लगेंगे तो जैसे डाउन करने के बाद में ये चीज़ हमें कितनी रखनी चाहिए तो वो मैं आपको बताऊंगा। तो इसको सीखने के लिए वीडियो को आप एंड तक देखें और अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और दोस्तों अगर आपको मेरे पैटर्न चाहिए तो स्क्रीन पे जो दिया गया नंबर है आप उस पर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं आपको बता दूंगा कि आप मुझसे व्हाट्सएप पे भी कॉल कर सकते हैं और वैसे नॉर्मल कॉल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अब करते हैं हम वीडियो को शुरू। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैंने साइज़ लिखे हैं जिसकी मतलब गुलाई मुड्डे की चौदह इंच है, पंद्रह इंच, सोलह इंच, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस। अब हम सबसे पहले काटते हैं चौदह इंच वाले को। तो देखिए इसको हम इस तरीके से अपने सामने रख लेते हैं। ये कपड़ा हमने लिया है इस तरीके से, इसमें हम छोटी बाजू भी काटेंगे और एक बा, एक बड़ी बाजू भी कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम देखिए छोटी बाजू की कटिंग करते हैं। तो देखिए हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें जो है एक निशान लगाना है यहाँ पे, जो कि सब में ही लगाया जाता है, जो हमारी ये फोल्डिंग के लिए होता है। जो तुरपाई करनी है आपको या वैसे भी काट रहे हैं तो आपको ये लगाना पड़ता है क्योंकि इसको हमें फोल्ड करना ही होता है। अब ये देखिए इसके अंदर क्या है, जिसके के चौदह इंच ये मुड्डा है यहाँ पे, इधर दिखाओ, ये चौदह इंच गुलाई में पूरा है। गुलाई वाला मैं कह रहा हूँ, ये गुलाई में जो है आपका चौदह इंच आपने नापा है, तो उसमें किस तरीके से रखेंगे। देखिए मैं इसकी बाजू काटता हूँ साढ़े चार इंच की, तो ये पाँच इंच हम निशान लगाएंगे इस तरीके से। और इसमें जो है ये जो ये चौदह इंच आर्महोल है इसका गुलाई का, इसमें हम तीन इंच डाउन करेंगे, इसमें साढ़े तीन इंच नहीं करेंगे, इसमें तीन इंच करेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये तीन इंच डाउन करेंगे। अब ये देखिए जो चौदह इंच है, अब चौदह इंच के लिए आपको ये निशान लगाना है सवा छः इंच इस तरीके से, मतलब सवा छः इंच पूरा टोटल हो गया आपका साढ़े बारह इंच, साढ़े बारह इंच गुलाई होगी पूरी, मतलब साढ़े सवा छः इंच ये हो गया। तो इस तरीके से आप लगाएंगे। अब इसके हिसाब से जैसे ये जो साइज़ आता है इसमें साढ़े नौ या दस इंच बहुत ज़्यादा हो गया, साढ़े नौ या दस इंच मोरी आती है। तो देखिए इस तरीके से ये छोटी बाजू इस तरीके से कटिंग होती है।
और ये जो आपको जितना भी मार्जिन लेना है आप उस हिसाब से ले सकते हैं, ठीक है। अब जैसे हमने ये निशान लगा लिया, अब इसको देखिए इस तरीके से हम करेंगे गुलाई, क्योंकि जब तक गुलाई नहीं करेंगे तब तक हमें पता नहीं चलेगा कि हमने जितना ये रखा है ये हमारा पूरा आ जाएगा। अब ये जैसे हमने बाजू का ये निशान इस तरीके से पूरी एकदम लगा लिया। अब इसकी देखिए हम इस गुलाई को ऐसे करके नापेंगे, देखिए इस तरीके से यहाँ से रखेंगे और इस तरीके से देखिए ऐसे करके नापेंगे, ये देखिए तो ये आ गया यहाँ पे हमारा सात इंच। तो इस तरीके से ये बिल्कुल परफेक्ट आ गया। सवा छः इंच आपको निशान लगाना है, ये जो ये गुलाई जो आती है चौदह इंच, उसमें आपकी सवा छः इंच लगाएंगे, बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से आ जाएगा। अब ये देखिए इसी तरीके से अब हम कर लेते हैं जैसे कि पंद्रह इंच, जिसका पंद्रह इंच मुड्ढा है ये गुलाई वाला। अब जिसमें हमने सवा छः इंच लगाया है उसमें हम निशान लगाएंगे साढ़े छः इंच इस तरीके से। इसमें भी हम तीन इंच ही डाउन करेंगे, साढ़े तीन नहीं करेंगे। ये देखिए अगर इतनी छोटी बाजू है इस तरीके से। अब हमने ये साढ़े छः का लगा लिया। अब साढ़े छः इंच वाले को हम इस तरीके से देखिए ऐसे करके करेंगे तो देखिए ये हमारा बिल्कुल साढ़े सात इंच यहाँ पे आ गया। तो ये पंद्रह इंच हमारा बिल्कुल परफेक्ट आ गया। और कभी बाई चांस अगर एक आध सूत कम बड़ हो जाता है तो आप जब बाजू चढ़ाएँ तो इस चीज़ पे ध्यान रखें कि बाजू चढ़ाते समय ज़रूर नाप लें एक बार, अगर हल्का सा छोटा है तो बढ़ा सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। बाकी आप इस तरीके से काटेंगे और अगर आपका आर्महोल बिल्कुल फिक्स है तो एकदम बिल्कुल अच्छी तरीके से आएगा। अब ये दो बाजू तो ये हो गई। अब इस देखिए इस कपड़े को हम इस तरीके से पलट लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि देखिए सारी इसी में ही बताएंगे तो आप लोग समझ भी नहीं पाएंगे। अब ये देखिए हम इसमें इस तरीके से ये तुरपाई के लिए, ठीक है। अब हम बाजू काटते हैं यहाँ से पाँच इंच तैयार, तो ये साढ़े पाँच का हम ये निशान लगाएंगे। अब ये जब इस सोलह इंच वाले और सत्रह इंच वाले में आ जाएंगे, अब इसके अंदर जो सोलह इंच है इसमें हम डाउन करेंगे सवा तीन इंच इस तरीके से, साढ़े तीन इसमें भी नहीं करेंगे, मैं सवा तीन इंच करता हूँ तो वो मैं वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए ये देखिए इस तरीके से। अब हमने जो अभी जैसे पंद्रह इंच था तो पंद्रह इंच में हमने साढ़े छः इंच लगाया था, तो सोलह इंच जो हो गया तो सोलह इंच में हम लगाएंगे पौने सात इंच इस तरीके से, और ये हम मोरी का निशान लगाएंगे साढ़े दस इंच इस तरीके से। देखिए ये देखिए ऐसे करके, ये इसलिए मैं सवा तीन इंच रख रहा हूँ क्योंकि इसको जितना डाउन कर देंगे ये चीज़ आपकी कम यहाँ पे बचेगी। तो ये जो जब पहनते हैं ना तो यहाँ पे ये बिल्कुल अंदर यहाँ पे मुड्ढे में घुस जाती है, तो इसलिए इस चीज़ को कम डाउन करा जाता है। अगर कोई ये कहता है कि हमें ये चीज़ कम चाहिए तो आप साढ़े तीन भी कर सकते हैं और पौने चार भी कर सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। अगर कोई इसको डीप मांगता है तो, नहीं तो आप इस तरीके से करें। अब ये देखिए इसकी गुलाई हम करते हैं इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से गुलाई कर लेंगे। अब इसको हम नापेंगे देखिए इस तरीके से, यहाँ से देखिए इस तरीके से पकड़ेंगे ऐसे, और ये देखिए इस तरीके से लेके आएंगे यहाँ पे, तो ये हमारा आठ इंच आ गया। तो ये हमारा सोलह इंच बिल्कुल एकदम परफेक्ट आ गया। अब इसी तरीके से सत्रह इंच आ गया, तो सत्रह इंच वाले में हम लेंगे इसको, जैसे हमने इसमें पौने सात लिया है तो उसमें हम सात इंच लेंगे इस तरीके से। बस आ, दो सूत बढ़ता जाता है, दो सूत इधर बढ़ाएंगे आप तो इधर आपका टोटल गुलाई में एक इंच से पौना इंच बढ़ जाएगा। जब आप इस तरीके से सात इंच का ये निशान लगाएंगे, फिर इसको इस तरीके से देखिए गुलाई को ऐसे करके नापेंगे, ये देखिए ऐसे करके, तो ये देखिए इस तरीके से, क्योंकि ये इंची टैप इस तरीके से अगर आपने इसको नापते समय अगर ऐसे करके कर दिया तो ये आपका आएगा साढ़े सोलह इंच। इसको इंची टैप को आपको यहाँ पे गुलाई करके ऐसे करके और यहाँ पे उठाना पड़ता है ऐसे करके, तो ये देखिए ये आ गया आपका सत्रह इंच। क्योंकि जब ये कपड़ा है अभी तो इस तरीके से आप नापेंगे तो ये जब कटने के बाद में ये एक दो सूत बढ़ जाता है, कम नहीं होता है, क्योंकि इसमें जो है देखिए अब मैं इस बाजू को काट के भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से हम और ये मार्जिन रख लेंगे। ये बढ़ता कैसे है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इस तरीके से ये हमने काट दिया, इस तरीके से काट लेंगे और ये कट लगा देंगे यहाँ पे और एक कट लगा देंगे यहाँ पे। देखिए अब ये देखिए जो हमने बाजू अब ये काट ली, अब ये काटने के बाद में देखिए इसको हम पहले इस तरीके से देखिए नाप लेते हैं पूरा। ये देखिए इस तरीके से जब ऐसे करके नापेंगे ये तो ये तकरीबन आएगा आपका सोलह या पौने सत्रह इंच, तो ये आ रहा है आपका पौने सत्रह इंच। तो ये दो सूत कम हो गया। अब जब दो सूत कम हो गया, अभी हमें काटना है इसका फ्रंट का, ये चीज़ काटेंगे हम जो फ्रंट, ये देखिए इसको हम जब कटिंग करते हैं तो यहाँ पे आपका दो सूत से तकरीबन बढ़ना ही बढ़ना है। ये देखिए इस तरीके से ये दो सूत हमारे यहाँ बढ़ जाएगा। अब ये देखिए जब हमें नापना है सत्रह इंच हमें तैयार बिल्कुल चाहिए, तो इस तरीके से देखिए हम जब बाजू बना लेते हैं, जब हमारी ये सिलाई लग जाएगी तो हमारी ये गुलाई इस तरीके से देखिए होती है, तो इसको इस तरीके से नापा जाता है। तो ये देखिए ये आपका एक आध सूत एक्स्ट्रा ही आ रहा है साढ़े आठ इंच से, तो मतलब ये सत्रह इंच से थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही है, सत्रह इंच एकदम बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आ गया। तो ये सत्रह इंच में जो आपको ये गुलाई है तो उसके लिए आपको ये सात इंच का लगाना है। अब इसी तरीके से देखिए ये बाजू हटा देते हैं हम। अब अट्ठारह और उन्नीस में आ जाइए। अट्ठारह और उन्नीस इंच का जो हमारा ये मुड्ढा होगा, क्योंकि मैं ज़्यादातर इसलिए समझा दे रहा हूँ आपको क्योंकि कई लोगों के ये रहते हैं कमेंट के, मतलब इस साइज़ में तो ये हो गया सर, इस साइज़ में कितना निकालना है, तो मैं आपको इसलिए बाईस मुड्ढे तक बता रहा हूँ, इसलिए नौ साइज़, बाकी तो आप उसी तरीके से आप सारा इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये देखिए सत्रह भी हमारा हो गया। अब अट्ठारह, अट्ठारह के लिए भी देखिए हम पाँच इंच बाजू की लंबाई है, वही साढ़े पाँच इंच, इसमें हम साढ़े तीन इंच इस तरीके से डाउन करेंगे।
ये देखिए, ये थोड़ा हैवी साइज हो गया, क्योंकि अगर इसमें नहीं करेंगे तो ये चीज़ बाजू यहाँ से आपकी उठने लगेगी। इसकी बाजू की मोरी हम रखेंगे साढ़े ग्यारह इंच, साढ़े ग्यारह भी रख सकते हैं, बारह भी रख सकते हैं, मैं बारह रख लेता हूँ, ठीक है। अब ये अट्ठारह इंच है। अब अट्ठारह इंच के लिए हमें सवा सात इंच एक सूत, मतलब साढ़े सात से एक सूत कम करके हम इस तरीके से देखिए ये लगा लेंगे। जब सवा सात से एक सूत बढ़ा के आप जब साढ़े सात में एक सूत कम करके इस तरीके से जब निशान लगाते हैं, एक चीज़ और नोट कर लेना आज, ये जब इस तरीके से आप इंची टेप को रखेंगे, देखिए ये यहाँ दिखाइए पास से, जैसे साढ़े सात में एक सूत ये कम है यहाँ पे, अब आपने यहाँ पे निशान लगा दिया इस तरीके से। अब ये निशान लगाने के बाद में जो इंची टेप के बाहर निशान जाता है तो ये निशान आपका पूरा इस तरीके से नापेंगे तो ये साढ़े सात आ जाएगा। तो आपको अट्ठारह इंच में जो है वो साढ़े सात इंच इस तरीके से लगाना है और उसके बाद में देखिए इसको इस तरीके से गुलाई दे देनी है। ये आपका सत्रह में भी बैठ जाएगा और अट्ठारह में भी बैठ जाएगा। मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब बाजू चढ़ा रहे हैं आप, आप उस समय ज़रूर देख लें, क्योंकि जब उस समय आप देख लेंगे ना तो ये एकदम अच्छी तरीके से चढ़ा लेंगे। क्योंकि जब हमें ये सिलाई लगानी होती है यहाँ पे, तो जब सिलाई लगाएंगे तो हमें पता है कि अगर हमारा ये थोड़ा बढ़ गया है तो हम इस सिलाई को यहाँ से इधर कर देंगे, और अगर ये थोड़ा सा छोटा हो गया है तो इस सिलाई को हम यहाँ से यहाँ पे कर देंगे, ये बढ़ जाता है इस तरीके से। अब ये देखिए इसको इस तरीके से नापेंगे, ऐसे करके देखिए ये तकरीबन साढ़े सत्रह इंच आ रहा है, ये इंच आ रहा है, और हमें मुड्डा कितना चाहिए, अट्ठारह इंच, तो ये साढ़े सत्रह इंच आ रहा है। अभी हम फ्रंट की थोड़ी सी छटाई करेंगे तो वो हमारी आ जाएगी। कभी भी ये बाजू का जो मुड्डा है इस तरीके से हम कटिंग करते हैं, इसको कभी भी आप ऐसा ना करें कि इतना बड़ा काट लें, नहीं, हल्का सा छोटा काट के चलें, क्योंकि देखिए कोई हल्की चीज़ छोटी होगी ना उसको आप बढ़ा सकते हैं। अगर बड़ा होगा, अगर मुड्डा ज़्यादा बढ़ गया है, अगर कमीज का भी बढ़ गया है तो उसमें फिर दिक्कत हो जाती है, फिर या तो आपको साइड से दबाना पड़ेगा या आपको प्लेट डालना पड़ेगी। तो इस तरीके से आप देखिए ये साढ़े सात इंच पे आप लगाएंगे तो ये तकरीबन साढ़े सत्रह इंच के करीब ही आ जाएगा आपका। साढ़े सत्रह से सत्रह, मतलब जब साढ़े सत्रह ये आ गया तो आप इसको अट्ठारह में भी यूज कर सकते हैं और सत्रह में भी यूज कर सकते हैं। वो किस तरीके से, वो इसी तरीके से कर सकते हैं, जैसे कि अब सत्रह है तो आप इसको एक सिलाई यहाँ पे कर दें इस तरीके से। देखिए इस तरीके से मैं निशान लगा के आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये एक, एक निशान ये लगा लिया मैंने और एक निशान ये लगा लिया। अब ये देखिए अगर आपका सत्रह इंच है और ये यहाँ से हमारा बीच वाले से साढ़े सत्रह आ रहा है, तो आप इसको यहाँ से जब नापेंगे तो ये आपका देखिए बिल्कुल सत्रह इंच आ जाएगा इस तरीके से। और ये जो पीछे आगे वाला है इसको अगर इस तरीके से लेंगे तो ये देखिए ये बिल्कुल आपका अट्ठारह इंच आ जाएगा। तो ये चीज़ होती है, हमने कटिंग इस पर करी है तो इसको आप इतना दो सूत इधर भी कर सकते हैं अंदर और दो सूत इधर भी बढ़ा सकते हैं। तो ये आपका सत्रह अट्ठारह इंच भी हो गया और सत्रह इंच भी हो गया, ठीक है। तो ये दोनों में आ जाएगा। अब इसी तरीके से देखिए उन्नीस इंच, अब बाजू आपकी जो है बड़ी बाजू हम काटते हैं। देखिए अब जैसे ये बाजू है हमारी बड़ी, ठीक है, अब इसका हम निशान लगा लेते हैं। सबसे पहले हमें ये निशान लगाना है तुरपाई का, ठीक है। उसके बाद में इसकी मोरी करनी है हमें दस इंच इस तरीके से, ठीक। अब बाजू की लंबाई है हमारी सोलह इंच, तो इस तरीके से देखिए निशान लगाएंगे। आधा इंच हम यहाँ पे मार्जिन लेंगे इस तरीके से। और बड़ी बाजू आप कभी भी काटेंगे तो जो हल्के साइज हैं उसकी भी और ये वाली आपको साढ़े तीन इंच ही लेनी है इस तरीके से, क्योंकि इस जगह पे ये स्पेस आपका काफ़ी ज़्यादा है, तो आप साढ़े तीन इंच काटें। ये सिर्फ तीन इंच जो है वो छोटी बाजू में काटते हैं। तो देखिए ये तो इस तरीके से ही हो गया। अब इसमें उन्नीस इंच के लिए आपको देखिए इस तरीके से निशान लगाना है पौने आठ इंच का, पौने आठ इंच एक सूत ले लेना है इस तरीके से, ठीक है। ये देखिए ऐसे करके सिर्फ आपको खाली समझना है बस, बाकी आपका एकदम ठीक हो जाएगा। ये देखिए ये इस तरीके से, ये हम इस तरीके से अगर लगा रहे हैं तो ये सवा आठ इंच के करीब, मतलब सवा नौ इंच ये आ रहा है, तो ये हमारा टोटल हो जाएगा सवा अट्ठारह इंच। नौ इंच एक सूत आ रहा है तो सवा अट्ठारह इंच आ जाएगा। तो इसको जिस तरीके से मैंने इसमें अभी पीछे बताया था कि आप इसको हल्का सा इधर टाइट कर लें, क्योंकि देखिए कई चीज़ ऐसी होती हैं कि कुछ कपड़े होते हैं ये थोड़े से खिंच भी जाते हैं, कुछ कपड़े होते हैं उनमें बिल्कुल भी खिंचाव नहीं होता है, तो उसको आपको लूज करके ही चलना पड़ेगा। ये आपका उन्नीस हो गया। अब इसी तरीके से आप बीस में आएंगे तो बीस में निशान लगाएंगे आप सवा आठ इंच, सवा आठ इंच निशान लगाएंगे तो देखिए बीस इंच का इस तरीके से लेंगे तो ये आ गया आपका साढ़े उन्नीस इंच, साढ़े उन्नीस इंच आ गया। जब आप फ्रंट को काटेंगे तो वो आपका एकदम परफेक्ट बीस इंच आ जाएगा। अब ये बीस इंच में सवा अट्ठारह से लेके साढ़े नहीं सॉरी सवा आठ से लेके साढ़े आठ तक निशान लगा सकते हैं, जिसकी गुलाई आपकी बीस इंच होगी, तो उसके अंदर आप सवा आठ या साढ़े आठ इंच लगाएंगे। साढ़े आठ लगाएंगे तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से आएगा। सवा आठ इंच लगाएंगे तो देखिए इस तरीके से ये पूरा बीस आ रहा है, और सवा आठ लगाएंगे तो हो सकता है कि थोड़ा सा ये कपड़ा बढ़ जाए, तो जब आपका आ जाए, क्योंकि यहाँ से काटने के ऊपर है ये कपड़ा कितना बढ़ रहा है, ठीक है, या तो सवा आठ लगाएं या साढ़े आठ, इससे ज़्यादा नहीं लगाएं। तो ये तो हो जाएगा आपका बीस इंच। अब इसी तरीके से इक्कीस इंच अगर आपका मुड्ढा है तो इक्कीस इंच और बाईस इंच के लिए देखिए इस तरीके से निशान लगाते हैं। सबसे पहले कभी भी कटिंग करेंगे सबसे पहले तुरपाई के लिए, ठीक है। उसके बाद में जो आपकी लंबाई है उस लंबाई में आधा इंच ऐड कर लेंगे, इस तरीके से निशान लगाएंगे, और ये साढ़े तीन इंच, बड़े बाजू में तो आपको साढ़े तीन इंच ही लगाना है। तो देखिए इस तरीके से। अब ये देखिए इक्कीस इंच है तो इक्कीस इंच के लिए आपको सीधे लगाना है नौ इंच, नौ इंच लगाएंगे और कभी भी निशान लगाने के बाद में, जैसे अब ये निशान लगा लिया मैंने नौ इंच, अब मैं कहूँ ये एकदम परफेक्ट है, ठीक है, मैं मानता हूँ परफेक्ट है, मगर फिर भी अपनी तसल्ली के लिए इस तरीके से एक बार काटने से पहले देखिए ये नाप लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, तो ये करीब एक दो सूत कम ही आ रहा है इस तरीके से। तो जब आगे का फ्रंट हम काटेंगे तो ये एकदम हमारा बिल्कुल बराबर आ जाएगा, ठीक है। अब जैसे हमने ये लगाया नौ इंच, अब बाईस इंच पे जो है सवा नौ या साढ़े नौ, साढ़े नौ इंच का लगा लें, बाईस इंच का निशान आपका आर्मोल जो है बाईस इंच का, तो आप साढ़े नौ इंच लगा लें इस तरीके से। ये देखिए साढ़े नौ इंच लगाएंगे और इस तरीके से गुलाई लेंगे तो देखिए ये हमारा बिल्कुल यहाँ पे ग्यारह इंच आ गया। अब इसकी बोरी है जैसे ग्यारह इंच, तो ग्यारह इंच का ये निशान लगा लिया। अब जिनका मैंने आपको पहले भी बताया, जिनका इस जगह पे, ये जगह इधर दिखाना, ये जगह अगर मांस यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा होता है तो उसमें जो है हमें कटिंग करने के लिए या तो सीधी फट्टी चाहिए होती है या तो ये सेफ फट्टी चाहिए होती है। सेफ फट्टी में भी हम इसको दो तरीके से यूज करते हैं सेफ फट्टी को, क्योंकि जिनका ये ये जगह मांस होता है तो इस सेफ फट्टी को हमें उल्टा यूज़ करना पड़ता है। कैसे करके देखिए इस तरीके से करना पड़ता है, जैसे ये है, ये इस तरीके से फट्टी को यूज जब करेंगे जब किसी का यहाँ पे मांस ज़्यादा होगा, ठीक है। और अगर ये जगह कम है, मांस नहीं लटक रहा है, तो आप सेफ फट्टी को देखिए इस तरीके से यूज करेंगे। अब आप खुद अंतर देख सकते हैं कि ये दोनों तरीके के, मतलब करी एक ही फट्टी यूज है, मतलब इसको पलट के कर दिया। अब इसके अंदर देखिए गैपिंग देखिए एक से पौना इंच की गैपिंग है, तो ये इतना आपका बढ़ जाएगा और इतना आपका ये कम भी हो जाएगा। जैसे कुछ लोग हैं जिनका यहाँ पे ये मांस नहीं होता है और उसके बाद में अगर आप इस तरीके से कर देंगे तो बहुत लूज हो जाएगा, तो ये बाजू आपकी यहाँ से लटकने लगेगी। तो इस तरीके से करेंगे तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से आ जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप ये जो इस्तेमाल करेंगे तो एकदम बिल्कुल अच्छी तरीके से आपकी बाजू की फिटिंग भी बैठेगी और मुड्ढा भी आपका परफेक्ट आ जाएगा। जो अभी मैंने इससे पिछली वीडियो में भी जो अभी मैंने नेक्स्ट अभी जो डाली है पीछे, उनमें मैं आपको इसीलिए सारे तरीके ये बता रहा हूँ कि आर्मोल लेंथ कैसे निकालनी है, तीरा किस तरीके से निकालना है। तो मैंने सोचा आपको ये भी बताता चलूँ कि बाजू की हमें आर्मोल की ये किस तरीके से निकालनी होती है। तो मैंने ये समझाया आपको नौ तरीके से। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।